Inkjet printer technology वास्तव में CMY कलर्स का जादू है। ड्रॉपलेट्स और कलर एल्गोरिदम द्वारा बनाई जाने वाली फाइनल इमेज के पीछे की इंजीनियरिंग आश्चर्यजनक है। हम सभी ये जानते हैं कि डिस्प्ले टेक्नोलॉजी में मिनट लाल, हरे और नीले सब पिक्सल्स होते हैं। एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर Lesics के हमारे एक इंजीनियर ने अपने इंकजेट प्रिंटर को उसी आरजीबी कलर से भर दिया। चलिए उसके प्रिंटर आउटपुट पर एक नज़र डालते हैं। रिजल्ट काफी खराब था। प्रिंटर सही कलर्स के साथ फूल की तस्वीर को रिप्रोड्यूस नहीं कर पाया। इस दिलचस्प रिजल्ट के पीछे की वजह को समझने के लिए चलिए इंकजेट प्रिंटर की अंदर के वर्किंग और कलर साइंस को समझते हैं। सबसे पहले सबसे मूल इंकजेट टेक्नोलॉजी पर विचार करें, ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटर। आप कई सारे डॉट्स के कलेक्शन के साथ कोई भी तस्वीर प्रिंट कर सकते हैं। ये डॉट्स नोजल से निकलने वाली स्याही के बूंदों द्वारा निर्मित होते हैं। स्याही लगातार नहीं गिराई जाती है, बल्कि जैसा दिखाया गया है, ये एक नियंत्रित तरीके से किया जाता है। नोजल का छोटा सर्क्यूमफ्रेंस और उसके अंदर के बैक प्रेशर स्याही को बाहर लीक नहीं होने देते हैं, जिससे एक सही तस्वीर बन पाती है। स्याही को रिलीज करने के लिए हमें इन छोटे हीटिंग रेजिस्टर्स को जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। ये रेजिस्टर्स इतने रिस्पॉन्सिव होते हैं कि जब इनमें इलेक्ट्रिसिटी बहती है तो ये हर माइक्रोसेकंड में लगभग 100 डिग्री सेल्सियस गेन करते हैं। इनकी एक बूंद को गिराने के लिए आपको उस रिस्पेक्टिव रेजिस्टर तक पावर सप्लाई करना होगा, फिर वो गर्म हो जाएगा और स्याही को वेपोराइज करके एक बबल बनाएगा। ये बबल पिस्टन की तरह काम करता है जो स्याही को नोजल के बाहर धकेलता है। लेकिन जब पहली बूंद गिर रही होती है तो गाढ़ेपन की वजह से स्याही थोड़ी लंबी हो जाती है। इसका नतीजा ये होता है कि ये और एक बूंद बनाता है जो कि पहली बूंद के पास ही गिरता है। कुछ समय बाद ये दोनों बूंदें जुड़ जाती हैं। बूंद पर ध्यान देते हुए आपने शायद एक जरूरी प्रक्रिया पर ध्यान नहीं दिया होगा। आइए इस एनिमेशन को फिर से चलाते हैं। इस बार आप ऊपर वाली जगह पर ध्यान दीजिए। यहां पर कुछ देर बाद हीटर को बंद किया जाता है, जिसकी वजह से कॉइल के आसपास का वेपर कंडेंस हो जाता है और बबल कोलैप्स हो जाते हैं। स्याही का बैक प्रेशर बाहर की हवा को नोजल के अंदर खींचता है।
इसके तुरंत बाद मेनिस्कस का सरफेस टेंशन बैक प्रेशर के खिलाफ काम करके एक अहम भूमिका निभाएगा। नोजल को भरने के लिए ये फ्रेश स्याही पर दबाव डालता है और उसमें से हवा को निकाल देता है। अब हमने मूल बातों को समझ लिया है। आइए देखते हैं कि एक प्रैक्टिकल प्रिंटर कैसे बनाया जाता है। एक स्याही टैंक एक कनेक्शन पाइप के माध्यम से प्रिंट हेड से जुड़ा होता है, जो कि इस हॉरिजॉन्टल रॉड के साथ मूव करने के लिए फ्री है। प्रिंटर एक बेल्ट और पुली मैकेनिज्म भी इस्तेमाल करता है, जिसे स्टेपर मोटर द्वारा पावर किया जाता है। फिर एक मूवेबल आर्म की मदद से प्रिंट हेड को बेल्ट के साथ कनेक्ट कीजिए। आप देख सकते हैं कि बेल्ट की मूवमेंट के साथ हेड कैसे बाएँ और दाएँ मूव कर रहा है। चलिए प्रिंटिंग शुरू करते हैं। जैसा कि आपने पहले देखा था, हीटिंग रेजिस्टर्स को ठीक तरह से नियंत्रित करके हेड ब्लैक डॉट्स की सीरीज़ प्रिंट कर सकता है। इस प्रिंटिंग उदाहरण को काफ़ी बड़ा करके दिखाया गया है ताकि ये समझ आ जाए। प्रिंट हेड का एक्चुअल साइज़ हेड का वन फिफ्थ है। ध्यान दीजिए कि एक पास के दौरान हेड कैसे नौ लाइन बनाता है, लेकिन एक्चुअल हेड एक हज़ार लाइन से भी ज़्यादा बनाता है। एक पास पूरा हो चुका है। अब हमें पेपर के बचे हुए हिस्से में प्रिंटिंग प्रक्रिया को जारी रखना है। इसके लिए एक रोलर स्टेपर मोटर और दो सपोर्टिव रोलर अरेंजमेंट्स को इस्तेमाल किया जाता है। ये अरेंजमेंट पेपर को नीचे की तरफ़ मूव कर सकता है। अब प्रिंट के खत्म होने तक हमें पिछली वाली प्रक्रिया को दोहराते रहना है। यहाँ दिखाया गया है कि प्रिंट हेड मूवमेंट इतना स्मार्ट नहीं है। लेफ़्ट से राइट की तरफ़ मूव होते हुए ये कोई प्रिंटिंग नहीं करता है। साथ ही प्रिंट हेड कई सारे ऐसे स्टेप्स लेता है जिनकी आवश्यकता नहीं होती है। आधुनिक प्रिंटर्स में क्लेवर एल्गोरिदम्स होते हैं, जो इस प्रक्रिया को काफ़ी फास्ट बना देते हैं। प्रिंट हेड के सबसे अच्छे प्रिंटिंग पाथ और सही पेपर रोलर के मूवमेंट को प्रिंटिंग प्रक्रिया शुरू होने से पहले ही कैलकुलेट कर लिया जाता है। अब आप देख सकते हैं कि जब प्रिंट हेड इस पहले से डिफाइन किए गए पाथ को फॉलो करता है तो ये प्रिंटिंग कितनी फास्ट हो जाती है। ज़ाहिर है कि जिस इमेज को आप प्रिंट करना चाहते हैं, उसके आधार पर यह पाथ काफ़ी बदल जाएगा। प्रिंट हेड और पेपर इस तरह के एकदम सही पाथ को इसलिए फॉलो कर पाते हैं क्योंकि इन्हें एक स्टेपर मोटर और फीडबैक सर्किट द्वारा नियंत्रित किया जाता है। अभी तक हमने एक basic black and white printer बनाया है, लेकिन अभी सीखी गई जानकारी को इस्तेमाल करके हम कलर इंकजेट प्रिंटर कैसे बना सकते हैं? सबसे साधारण जवाब ये हो सकता है कि हमें लाल, हरी और नीली स्याही इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि ये डिस्प्ले टेक्नोलॉजी के मूल रंग हैं। लेकिन ये काम नहीं करता है। इसे समझने के लिए चलिए मूल सिद्धांत को जानते हैं।
दो रंगीन फ्लैश लाइट्स पर विचार करें, एक लाल है और दूसरी हरी है। जब हम एक साथ दोनों टॉर्च को एक ही पॉइंट पर फ्लैश करते हैं तो रिजल्टिंग लाइट पीली होती है। चलिए स्याही के रंगों का उपयोग करके उसी प्रयोग को आजमाते हैं। जब हम इन दो रंगों को मिक्स करते हैं तो हमें एक मैला सा पीला रंग मिलता है। इन दोनों एक्सपेरिमेंट्स में इनपुट कलर्स एक जैसे होने पर भी आउटपुट कलर पूरी तरह से अलग क्यों है? पहले केस में हमने लाइट को मिक्स किया था, वो एक एडिटिव कलर मिक्सिंग मेथड का उदाहरण है, जबकि स्याही के साथ दूसरा उदाहरण एक सब्ट्रैक्टिव मिक्सिंग मेथड का है। एडिटिव मिक्सिंग मेथड काफी आसान है। लाइट का कंबाइंड हिस्सा सीधा हमारी आँखों तक पहुँचता है और आप उस रंग को देख पाते हैं। लेकिन सब्ट्रैक्टिव मेथड थोड़ा सा ट्रिकी है। यहाँ पर स्याही से रिफ्लेक्ट होती हुई लाइट महत्वपूर्ण है। सब्ट्रैक्टिव मेथड को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमें मॉलिक्यूलर लेवल पर स्याही की जाँच करने की आवश्यकता है। हमें पता है कि हम लाल रंग इसलिए देख पाते हैं क्योंकि लाल मॉलिक्यूल लाल के अलावा बाकी सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेता है। संक्षेप में, हम स्याही के रंग में जो भी देखते हैं वो सब्ट्रैक्शन के बाद बचा हुआ रंग होता है। यही बात हरे रंग के साथ भी है। हालाँकि जब इन दोनों रंगों को मिलाते हैं तो फिजिक्स काफी ज्यादा दिलचस्प हो जाती है, क्योंकि मॉलिक्यूल की एक लेयर सरफेस को पूरी तरह से नहीं भर सकती है। इसलिए हमें इस शोध के लिए कम से कम दो लेयर पर विचार करना चाहिए। यहाँ पर हम ये मान रहे हैं कि अलग रंग के जो मॉलिक्यूल हैं वो यूनिफॉर्मली मिक्स्ड हैं, जैसे कि दिखाया गया है। चलिए नीचे वाले हरे मॉलिक्यूल के साथ शुरू करते हैं। हरा वाला मॉलिक्यूल हरी लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा। हालाँकि इस हरी लाइट को ऊपर वाली मॉलिक्यूल लेयर से पास होना होगा। आप देख सकते हैं कि ऊपर वाला जो हरा मॉलिक्यूल है वो इस हरी लाइट को पास होने देगा, लेकिन नेबरिंग वाला जो लाल मॉलिक्यूल है वो इस हरी लाइट को एब्जॉर्ब करेगा। संक्षेप में, उस एरिया में काला रंग प्रोड्यूस होगा। अब हम नीचे वाले लाल मॉलिक्यूल से आने वाली लाइट को देखते हैं। जब हम उसी तरह से दोबारा एनालिसिस करते हैं तो हमें ये फाइनल आउटपुट मिलता है। लाल और हरी लाइट के बीच काफी मात्रा में काला रंग भी मौजूद है, जो फाइनल आउटपुट कलर को प्रभावित करता है। जो मैला पीला रंग हमारी आँखों को दिखता है वह काले रंग की मौजूदगी की वजह से होता है। काले रंग के प्रभाव को समझने के लिए सफेद बालों का उदाहरण अच्छा है।
हमें बाल का रंग ग्रे दिखता है, जबकि ये काले और सफ़ेद बालों का मिश्रण होता है। यही कारण है कि सब्ट्रैक्टिव मेथड एडिटिव मेथड से पूरी तरह से अलग है और इसलिए प्रिंट हेड में आरजीबी कलर को इस्तेमाल करने से हमें काफ़ी खराब प्रिंट आउट मिले थे। अभी तक हमने जाना है कि हम कलर्स को रिप्रोड्यूस करने के लिए प्राइमरी कलर्स का यूज़ नहीं कर सकते हैं। सब्ट्रैक्टिव मेथड यहाँ पर विलन है। हमें इंक प्रिंट में जो रंग दिखाई देता है, वो एब्जॉर्ब होने के बाद का इन्वर्टेड पोर्शन होता है। इस समस्या का समाधान सिंपल है, केवल फंडामेंटल कलर्स को इन्वर्ट करना है। लाल, हरे और नीले के इन्वर्जन कलर्स सायन, मजेंटा और येलो हैं। इस प्रकार ये वो रंग हैं जिनका हमें प्रिंटर में उपयोग करना चाहिए। यहाँ पर एक उदाहरण है। हम इन CYM कलर्स का इस्तेमाल करके हरा रंग प्रोड्यूस करना चाहते हैं। सबसे पहले नोजल से सायन स्याही की एक बूंद छोड़ें। इससे पहले कि ये बूंद सूख जाए, उसी जगह पीली बूंद भी छोड़ दें। इन दोनों रंगों को मिलाकर एक उत्तम हरा रंग तैयार होगा। कुछ देर बाद ये बूंद पेपर में एब्जॉर्ब हो जाती हैं और हमें हरे रंग का डॉट मिलता है। इसी तरह जैसा कि एनिमेशन में दिखाया गया है, वैसे ही हम CMY बूंदों का इस्तेमाल करके परफेक्शन के साथ ज़्यादातर रंग बना सकते हैं। पहले हमने देखा कि एक इंकजेट प्रिंटर में परफेक्ट हरा रंग कैसे बनाया जाता है, लेकिन क्या हम इस तरह हरे रंग के हल्के शेड भी बना सकते हैं? इसे हासिल करने के लिए होशियार इंजीनियर्स ने हमारी आँखों को ट्रिक किया है। उन्होंने नॉर्मल हरे रंग को एक अलग स्पेसिंग के साथ प्रिंट किया। बढ़ी हुई स्पेस दिमाग को चकमा देती है और हमें उस रंग का एक हल्का शेड दिखाई देता है। अब अगला टास्क, डार्क शेड कैसे बनाते हैं? डार्क शेड को केवल CMY की मदद से नहीं प्राप्त किया जा सकता है। इसमें प्रिंटर को काली स्याही का भी उपयोग करना पड़ता है। काली स्याही को के कहा जाता है, जिसमें के का मतलब की होता है। चलिए अब हरे रंग के डार्क शेड की प्रिंटिंग के पीछे के मैकेनिज्म को समझते हैं। सबसे स्पष्ट जवाब यह होगा कि हरे रंग की बूंद के साथ काली स्याही को मिला देना चाहिए। लॉजिकली ये सही है, लेकिन इस मेथड के साथ एक समस्या है। आप हरे रंग के डार्कनेस को स्मॉल डिग्री में नहीं बढ़ा पाएँगे, क्योंकि हरी और काली बूंद का साइज़ एक ही होगा। कलर्स के अलग अलग शेड्स को एक्यूरेटली प्राप्त करने के लिए यहाँ पर फिर से इंजीनियर्स ने हमारी आँखों को ट्रिक किया है। हरे रंग के शेड के अनुसार हरी बूंदों के बीच काली स्याही की ड्रॉपलेट को गिराना है। फिर से ये दिमाग को चकमा देगा और हमें कलर्स का एक डार्क शेड दिखेगा। आधुनिक प्रिंटर्स की प्रिंट क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि स्याही की बूंदों का आकार बहुत छोटा होता है। बूंद जितनी छोटी होगी, प्रिंट की क्वालिटी उतनी अच्छी होती है। अच्छी क्वालिटी के लिए हमें 300 से अधिक डॉट्स पर इंच स्क्वायर चाहिए होते हैं।
पर इससे भी बेहतरीन रिजल्ट्स पाने के लिए आधुनिक प्रिंटर में प्रति प्रिंट हेड 2100 से 4200 नोजल्स हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। हमें उम्मीद है कि इससे आपको स्पष्ट रूप से समझ आया होगा कि आपके प्रिंटर के अंदर क्या होता है। आपसे फिर मिलते हैं।